नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। दोस्तों इस वीडियो में हम, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, SSCTube का ऑल इंडिया टेस्ट प्रीलिम का जो टेस्ट होता है 15 नंबर, जो संडे को फ्री होता है, सबके लिए लाइव होता है, उसका Solution करेंगे। इसमें हम maths के ऑल 25 क्वेश्चंस करेंगे, इसमें डीआई भी इंक्लूडेड होगा और कई सारी चीज़ें आपकी इसमें मिलेंगी। अच्छे क्वेश्चंस कुछ मेंस के, इन्होंने चूँकि ये भी क्वेश्चंस इधर उधर से ही उठाते हैं लेकिन ये कंपाइल अच्छा करते हैं, इसी वजह से इनका टेस्ट करवाना और देना दोनों लाजमी है। ठीक है, अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। आज थोड़ा सा छाला हुआ है तो इस वजह से थोड़ी सी आवाज़ में प्रॉब्लम हो सकती है, थोड़ा सा कोऑपरेट करिएगा। ठीक है, और एक चीज़ और, जो आपको पीडीएफ मिलेगा उसमें Solution की लिंक दी गई है। जब भी आप पीडीएफ खोलेंगे, जब मन करे क्लिक करिएगा, आप डायरेक्ट Solution पे पहुंच जाएंगे, तो कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। और दूसरी चीज़, अगर आप सीजीएल, सीपीओ या CHSL किसी की तैयारी कर रहे हैं तो ये टेस्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। बड़ी मेहनत लगी है इसको टाइप करने में, इसको बनाने में, तो I hope आप लोगों को पसंद भी आए, आप लोग इसका फ़ायदा भी उठाएं। और हाँ, अगर पसंद आता है तो लाइक करना ना भूलें, क्योंकि वही अकेला मोटिवेशन होता है मेरे लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आपको चैनल यूजफुल लगेगा तो सब्सक्राइब कर लीजिए। पहला प्रश्न क्या कह रहा है, कहा गया in two years at simple interest, यहाँ पे ए वाई नहीं ऐड कर लीजिएगा। In two years at simple interest the principal increases by eight percent, what will be the compound interest and on R S ten lakh in two years at the same rate. कहा गया कि साधारण ब्याज पे दो वर्ष में कोई धन आठ प्रतिशत इंक्रीज हो जाता है, तो कहा गया अगर कंपाउंड इंटरेस्ट हो तो दस लाख रुपए दो साल में उसी रेट पे कितने हो जाएंगे, ठीक है, या कितना सीआई देगा, ये पूछा गया। यहाँ पे सीआई की बात हो रही है, ना कि अमाउंट की बात हो रही है। अच्छा देखिएगा, अगर मैं कहूँ कि कोई धन दो साल में आठ प्रतिशत बढ़ जाता है तो बढ़ता क्यों है, क्योंकि सिंपल इंटरेस्ट मिल रहा होता है, यानी टू ईयर का सिंपल इंटरेस्ट आपको एट परसेंट मिल रहा है, क्लियरली मेंशन्ड है क्वेश्चन में। अगर दो साल में आठ प्रतिशत मिल रहा है, it means एक साल में चार प्रतिशत मिल रहा होगा। एक साल में कितना प्रतिशत, चार प्रतिशत। अब इसी रेट पे कहा गया कंपाउंड इंटरेस्ट निकालना है। कंपाउंड इंटरेस्ट मतलब होता है जो आप सक्सेसिव इंक्रीमेंट कहते हैं, उसी को मान सकते हैं कंपाउंड इंटरेस्ट, क्योंकि कंपाउंड इंटरेस्ट जो होता है वो इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट होता है। यानी कि हम कह सकते हैं कि दो साल के लिए अगर बात की जाए तो कंपाउंड इंटरेस्ट चार परसेंट रेट का क्या हो जाएगा, चार परसेंट और चार परसेंट का परिणामी, यानी कि फोर परसेंट का इंक्रीमेंट और फिर फोर परसेंट का इंक्रीमेंट, यानी फोर परसेंट के दो सक्सेसिव इंक्रीमेंट का जो रिजल्टेंट होगा वही हो जाएगा। यानी आप कह सकते हैं फोर परसेंट और फोर परसेंट का रिजल्टेंट क्या हो जाएगा, एक्स प्लस वाई यानी कि four plus four eight plus X Y by hundred यानी कि चार गुणे चार बटे सौ यानी कि सोलह बटे सौ यानी कि जीरो पॉइंट वन सिक्स, यानी आपको eight point one six percent interest मिल जाएगा जो कि कंपाउंड इंटरेस्ट होगा। और दस लाख पे अगर हम बात करें तो आठ दशमलव एक छः प्रतिशत दस लाख का कितना हो जाएगा, इक्यासी हज़ार छः सौ, इक्यासी हज़ार छः सौ। आपको समझ आ गया दस लाख। आपको बस ये देखना है कि आठ दशमलव एक छः परसेंट है क्वेश्चन में कहाँ पे, चूंकि यहाँ पे दस लाख दिया गया है तो जीरो इधर उधर होंगे, बाकी आपको आठ दशमलव एक छः देख के यानी आठ सौ सोलह कहाँ दिख रहा है उसी को मार्क कर देना है। समझ आ गया। अगले प्रश्न पे आते हैं। दूसरा प्रश्न देखिएगा, बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है, कोई घबराने की जरूरत नहीं है। कहा गया if the difference between the roots of the equation a x square minus b x plus c is equal to zero then which of the following is true. कहा गया कि एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिया गया a x square minus b x plus c is equal to zero. ध्यान दीजिएगा कई बार आप हड़बड़ी में इसको a x square plus b x plus c, क्योंकि स्टैंडर्ड क्वाड्रेटिक इक्वेशन होता है उसको मान के चले जाएंगे तो गलत कराएंगे। आपको ध्यान रखना है यहाँ पे माइनस दिया गया। अच्छा, अगर मैं मानूं कि इसके रूट्स अल्फा और बीटा हैं तो सम ऑफ रूट्स होता है यानी अल्फा प्लस बीटा बराबर हो जाएगा माइनस ऑफ एक्स का कोफिशिएंट यानी माइनस ऑफ माइनस बी यानी बी बाई एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट यानी ए। और अगर मैं प्रोडक्ट ऑफ रूट्स की बात करूं तो ये अल्फा बीटा हो जाएगा जो कि होता है constant term upon x square का गुणा। ठीक है, आपको एक चीज़ और दिया गया कि difference between roots is four यानी alpha minus beta is equal to four. अच्छा, अगर मैं बात करूं थोड़ी देर के लिए कि सर अल्फा प्लस बीटा पता है, अल्फा बीटा पता है, तो अल्फा माइनस बीटा क्या हो जाएगा, तो आप कहेंगे बहुत ईजी है, आप कहेंगे कि ये हो जाएगा अल्फा प्लस बीटा का whole square minus four alpha beta. Alpha minus beta को हम अंडर रूट में अल्फा प्लस बीटा का whole square minus four alpha beta लिख सकते हैं। यानी आपका ये बराबर आपका आ गया अल्फा माइनस बीटा की वैल्यू चार दी गई है, इसी का स्क्वायर कर दीजिए तो अल्फा प्लस बीटा की पहले वैल्यू रख दीजिए, तो आप वैल्यू रखेंगे तो ये हो जाएगा अंडर रूट में अल्फा प्लस बीटा का स्क्वायर, अंडर रूट लगाइए, अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू यानी b square by a square और माइनस फोर अल्फा बीटा यानी minus four c by a, ये is equal to दिया गया सोलह। दोनों पक्षों का स्क्वायर कर दीजिए यानी कि आपका हो गया बी स्क्वायर, और हर यहाँ पे बराबर कर लेंगे तो ये हो जाएगा b square minus four a c upon a square is equal to sixteen, यानी आप कहेंगे कि b square minus four a c is equal to sixteen a square. ये मेंस में पूछा गया प्रश्न है। अगर b square minus four a c is equal to sixteen a square है तो आप इसको ऐसा भी लिख सकते हैं, कैसे, आप सिक्सटीन ए स्क्वायर का दस ए स्क्वायर इधर ले आइए, यानी आपका हो गया बी स्क्वायर माइनस दस ए स्क्वायर और फोर ए सी को इधर भेज दीजिए तो ये हो गया फोर ए सी माइनस इधर था तो इधर प्लस आ जाएगा फोर ए सी, और आपने दस ए स्क्वायर तो इधर ट्रांसफर कर दिया, लेकिन यहाँ पे बचा कितना छः ए स्क्वायर, यानी कि यहाँ पे छः ए स्क्वायर बच जाएगा। अरे आप चाहे सोलह ए स्क्वायर को दस और छः लिखें, चाहे आठ आठ लिखें, जो भी लिखना है, लेकिन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चूंकि ऑप्शन आपको कुछ इस प्रकार से दिया गया इसी वजह से इस तरह सेट कर लेंगे। यानी आपका आ गया b square minus ten a square is equal to four a c plus six a square, यानी आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो गया, बी ऑप्शन। समझ आ गया। अगले प्रश्न पे आते हैं। देखिएगा अगला प्रश्न कहा गया if a is equal to one minus ten plus three minus twelve plus five minus fourteen plus dot dot dot.
तो आप अप टू सिक्सटी टर्म्स, तो कहा गया what is the value of A. ध्यान से देखिएगा, ये प्रश्न करने की बहुत सारी मेथड है। आपको पता है टोटल सिक्सटी टर्म्स है, तो यहाँ पे दो सीरीज बना सकते हैं, एक तीन पाँच सात ऐसे ऐसे करके तीस टर्म्स इसके हो जाएंगे और दस बारह चौदह सोलह इसके भी तीस टर्म हो जाएंगे। दो सीरीज बन जाएगी, यानी दो श्रेणियाँ बन जाएगी। लेकिन मैं क्या कहता हूँ, आपको पता है कि एक माइनस दस दिया गया, तीन माइनस बारह दिया गया, पाँच माइनस चौदह दिया गया, यानी एक माइनस दस को एक टर्म मानिए तो एक माइनस दस कितना हो जाएगा, माइनस नौ प्लस तीन माइनस बारह माइनस नौ प्लस पाँच माइनस चौदह माइनस नौ प्लस ऐसे यहाँ पे कितना आएगा, सात माइनस सोलह आ जाएगा। आपको पता है कि इनका डिफरेंस जो है दो क्रमागत टर्म्स का वो कितना रह रहा है, माइनस नौ। तो ऐसे ऐसे अगर टोटल साठ टर्म्स थे तो इसमें कितने पेयर बनेंगे, तीस पेयर्स, यानी थर्टी टाइम्स। समझ रहे हो मैंने क्या कहा कि आप क्या काम करिए, जैसे एक माइनस दस था तो इसको एक टर्म मान लीजिए, यानी ये माइनस नौ दे देगा, ऐसे तीन माइनस बारह भी माइनस नौ दे देगा, पाँच माइनस चौदह भी माइनस नौ दे देगा, ऐसे सात माइनस सोलह आएगा वो भी माइनस नौ दे देगा, डॉट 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 ऐसे सारे होते चले जाएंगे। यानी माइनस नौ तीस बार ऐड हुआ है, यानी आपका आंसर हो गया माइनस नौ गुणे तीस, यानी माइनस दो सौ सत्तर। अब आप यहाँ पे हो सकता था सीरीज के लिए जाते कि एक तीन पाँच सात डॉट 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 तीस टर्म, तो एन ऑड नंबर्स का सम एन स्क्वायर हो जाता, यानी तीस का स्क्वायर नौ सौ हो जाता, और माइनस दस बारह चौदह सोलह, यानी ये समांतर श्रेणी बनती, यानी कि एरिथमेटिकल प्रोग्रेशन बनती दस बारह चौदह सोलह, जिसका पहला टर्म ए होता और टर्म्स की संख्या एन होती, तो आप कहते हैं इसका प्रोडक्ट हो, मतलब सम हो जाएगा N by two into two A plus N minus one into D, जहाँ पे एन पदों की संख्या, ए पहला पद और डी इनके बीच का कॉमन डिफरेंस यानी कि दो होता, माइनस कॉमन ले लेते, तो ऐसे भी कर सकते थे। लेकिन मैंने क्या करा कि दो दो का पेयर बना के माइनस नौ कर लिया, तीस टाइम्स आया है, यानी माइनस नौ गुणे तीस माइनस दो सौ सत्तर, दस सेकंड का क्वेश्चन था या पाँच सेकंड का। अगला प्रश्न देखिएगा, बहुत ही ईजी सा प्रश्न है। कहा गया in an one day match of fifty overs in an innings the team A had a run rate of six point one run per over. कहा गया कि ए का जो रन रेट है, रन रेट को आर आर लिखते हैं, ये है छः दशमलव एक रन पर ओवर, ठीक है। अच्छा, कितने ओवर हैं, पचास, यानी कि अगर पचास, यानी कि ये एवरेज दिया गया है, ये है ओवर्स की संख्या, यानी टोटल रन्स इसके कितने होंगे, तो टोटल रन्स बता बराबर होते हैं रन रेट इंटू ओवर्स, यानी सिक्स पॉइंट वन इंटू फिफ्टी, यानी आप कह सकते हैं इकसठ गुणे पाँच, यानी कि आपका हो जाएगा तीन सौ पाँच, पाँच इक्कम पाँच, पाँच छक्के तीस, ठीक है। टोटल रन्स टीम ए द्वारा बनाए गए कितने हैं, तीन सौ पाँच। अब दूसरे केस में क्या बात हो रही है, कहा गया team B is playing and ten overs are left, यानी कि बी खेल रही है और दस ओवर बचे हुए हैं, and required run rate to tie the match is six point five run per over, यानी कि दस ओवर बचे हुए हैं और उनको रिक्वायर्ड रन रेट है सिक्स पॉइंट फाइव, यानी कि आपसे कहा गया कि चालीस ओवर वो खेल चुके हैं दस ओवर बचा है और उसमें अगर वो छः दशमलव पाँच रन पर ओवर के हिसाब से बनाएंगे तो वो टाई कर ले जाएंगे। टाई मतलब स्कोर मैच कर ले जाएंगे, यानी ड्रा हो जाएगा मैच। आप कहेंगे दस ओवर बचे हैं, एवरेज हमें छः दशमलव पाँच दिया गया, यानी कि run rate, required run rate छः दशमलव पाँच दिया गया टाई होने के लिए, यानी कितने रन की ज़रूरत है? आप कहेंगे दस गुणे छः दशमलव पाँच यानी पैंसठ रन की ज़रूरत है। हमें पैंसठ रन की अभी भी ज़रूरत है, ठीक है। अगर पैंसठ रन की अभी ज़रूरत है, टोटल तीन सौ पाँच चाहिए ड्रा होने के लिए, तो कितने बन गए हैं? तीन सौ पाँच, पाँच माइनस पैंसठ यानी कि दो सौ चालीस आपके बन चुके हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखिएगा, कहा गया two numbers are forty percent and eighty percent lesser than a third number, by how much percent is the second number, यहाँ पे एन कर लीजिएगा, is the second number to be enhanced to make it equal to the first number. कहा गया तीन संख्याएं हैं जिसमें से पहली हम मान लेते हैं तीन संख्या ए बी और सी हैं, सी को सौ मान लीजिएगा, सी से पहली संख्या चालीस परसेंट कम है यानी ये साठ है, और दूसरी संख्या अस्सी परसेंट कम है यानी कि ये बीस है। अब कहा गया दूसरी संख्या को कितना बढ़ाया जाए ताकि ये पहली संख्या के बराबर हो जाए, यानी बीस को कितना बढ़ाया जाए ताकि ये साठ हो जाए, तो आप कहेंगे चालीस बढ़ाया जाए। बीस चालीस का मतलब जो चालीस है वो बीस का कितना गुना है, दो गुना। आपको पता है दो गुना कितने प्रतिशत के बराबर हो जाएगा, दो सौ प्रतिशत के। अगला प्रश्न दिया गया, कहा गया an alloy contains copper and tin in the ratio of three to two. एक मिश्र धातु है जिसमें कॉपर और टिन का अनुपात कितना दिया गया, तीन अनुपात दो के अनुपात में है, ठीक है। कहा गया two hundred and fifty grams of copper is added, यानी कि इसमें हम ऐड कितना करते हैं, two hundred and fifty gram copper add करते हैं, यानी कि लिख दीजिए two hundred and fifty gram copper add हो रहा है। Then the copper in it becomes double the quantity of the tin in it. कहा गया कि अगर हम ढाई सौ ग्राम इसमें कॉपर ऐड कर दें तो जो कॉपर की मात्रा हम मान लेते हैं पहले तीन एक्स था कॉपर तो टिन टू एक्स रहा होगा, क्योंकि इनका अनुपात कितना है तीन अनुपात दो। अगर हम कॉपर इसमें ढाई सौ ग्राम ऐड कर देते हैं तो कॉपर की मात्रा आपकी ये हो गई, और कहा गया ये टिन की मात्रा का डबल हो गया, यानी कि टू एक्स का टू टाइम्स हो गया, यानी ये दोनों बराबर है। तो आप कह सकते हैं तीन एक्स प्लस दो, दो सौ पचास बराबर चार एक्स, यानी एक्स बराबर आपका हो गया टू हंड्रेड एंड फिफ्टी। तो आपसे पूछा क्या गया, कहा गया what is the amount of tin in the alloy, यानी कि टिन की मात्रा पूछी गई है। तो टिन की मात्रा पहले कितनी थी, टू एक्स, और टू एक्स ही कांस्टेंट अभी भी है, तो एक्स बराबर अगर ढाई सौ है तो टू एक्स बराबर कितना हो जाएगा, पाँच सौ, यानी पाँच सौ ग्राम हमारा टिन इसमें है। समझ आ गया। अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न देखिएगा, मैं फिगर को थोड़ा सा गाढ़ा कर दे रहा हूँ। कहा गया in the given figure two squares of side eight centimetre. पहले मैं स्क्वायर्स को गाढ़ा कर दूं, ये आपके दो स्क्वायर्स दिए गए हैं, ये स्क्वायर्स दिए गए हैं, ठीक है, हाँ ये स्क्वायर्स दिए गए हैं जिनमें कहा गया साइड आठ सेंटीमीटर और बीस सेंटीमीटर, यानी ये आठ है ये बीस है, ठीक है। तो कहा गया what is the area of the shaded part, यानी this part की एरिया निकालनी है, यानी इस वाले पार्ट की एरिया निकालनी है। ध्यान से देखिएगा, अगर मैं बात करूं तो ये नब्बे है, ये भी नब्बे है। आपको पता है कि ये दोनों रेखाएं यानी ये रेखा और ये रेखा पैरेलल है, तो आप कह सकते हैं अगर ये दोनों पैरेलल हैं तो ये कोण इस कोण के बराबर हो जाएगा और तीसरा कोण कॉमन है। तो हम कह सकते हैं अगर हम ट्रायंगल का नामकरण करें A B C D E F नामकरण करें तो हम कह सकते हैं कि इनकी संगत भुजाओं का अनुपात, यानी कि अगर इसका बेस लेंगे तो ये हो जाएगा आठ बटे बड़े वाले ट्रायंगल का, यानी ए डी ई का बेस लेंगे। आप देखिए ए बी सी और ए डी ई हो गए सिमिलर, तो हम इनके संगत भुजाओं का अनुपात ले ले सकते हैं, यानी ए बी बटे ए डी यानी आठ बटे अट्ठाईस बराबर हो जाएगा इन भुजाओं का, यानी परपेंडिकुलर्स का रेशियो, यानी बी सी बटे, आपको पता है ये स्क्वायर है, कौन सा ये स्क्वायर है कंप्लीटली, तो आपको पता है अगर ये बीस है तो ये भी बीस हो जाएगा, यानी कि बी सी बटे बीस, यानी यहाँ से हमारा बी सी बराबर कितना आ जाएगा बीस गुणे आठ, एक सौ साठ बटे अट्ठाईस, एक सौ साठ बटे अट्ठाईस, यानी चार से काट दीजिए तो ये हो जाएगा चालीस बटे सात। अब आपको मिल गया बी सी, आपको आधार पता ही है, तो शेडेड पार्ट जो आपका है यानी इस रीजन की अगर आपको एरिया निकालनी है तो ये एक ट्रायंगल है, राइट एंगल ट्रायंगल, जिसका बेस पता है, हाइट पता है, तो रिक्वायर्ड एरिया यानी R A is equal to हो जाएगा हाफ इंटू बेस, बेस कितना है आठ इंटू परपेंडिकुलर यानी कि चालीस बटे सात, दो से आठ कटेगा चार हो जाएगा, चार गुणे चालीस बटे सात यानी कि एक सौ साठ बटे सात सेंटीमीटर स्क्वायर आपका आंसर हो जाएगा। समझ आ गया? आपको सिमिलरिटी प्रूव करनी थी इन दोनों ट्रायंगल्स में, अगर सिमिलरिटी प्रूव कर ले जाते तो आप कर सकते थे। कई सारी मेथड्स और भी हैं, लेकिन अगर आप नहीं करना चाहते तो इस मेथड से आसानी से कर सकते हैं। प्रश्न देखिएगा, कहा गया what can be the maximum number of common tangents which can be drawn to two non intersecting circles. कहा गया दो अप्रतिच्छेदी यानी जो प्रतिच्छेद ना करें, नॉन इंटरसेक्ट करें, उन सर्किल्स के बीच में कितनी कॉमन टेंजेंट्स खींची जा सकती हैं। ये दो सर्किल्स हैं जो प्रतिच्छेद नहीं कर सकते। अब इनकी कॉमन टेंजेंट्स की अगर हम बात करें तो एक टेंजेंट ये हो जाएगी, एक टेंजेंट इनकी कॉमन ये हो जाएगी, एक टेंजेंट आपकी इनकी ये हो जाएगी, एक टेंजेंट इनकी ये हो जाएगी, यानी कितनी टेंजेंट्स टोटल ड्रा करी जा सकती हैं, चार। तो आप याद रखिएगा कि दो नॉन इंटरसेक्टिंग सर्किल्स के सर्किल्स पे कितनी वो खींची जा सकती हैं टेंजेंट्स, आप कहेंगे चार। अब अगर ऐसा प्रश्न आया ही है तो आप कह सकते हैं कि इंटरसेक्टिंग पे कितनी खींची जा सकती है, अगर दो सर्किल्स इंटरसेक्ट कर रहे हैं तो कितनी खींची जा सकती है, आपको पता है तब केवल और केवल दो खींची जा सकती हैं, यानी कि दो टेंजेंट्स ऐसी होंगी जो कॉमन होंगी इनकी, और बाकी एक सर्किल पे तो असंख्य टेंजेंट्स खींची जा सकती हैं, लेकिन दो सर्किल्स की जहां बात होगी तो अगर वो इंटरसेक्ट नहीं कर रहे हैं तो चार, और अगर इंटरसेक्ट कर रहे हैं तो दो टेंजेंट्स खींची जा सकती हैं, यानी स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती हैं। अच्छा, जो आपको पीडीएफ मिलेगा उसमें टेलीग्राम चैनल की भी लिंक है और आपको फेसबुक पेज की भी लिंक मिल जाएगी, तो अगर आप फेसबुक यूज करते हैं तो लाइक कर दीजिएगा, फ्री है एकदम, और टेलीग्राम चैनल से तो जुड़ ही जाएँ, वहाँ पर पीडीएफ वगैरह मिल जाता है। कहा गया ये trader marks up his goods by hundred and twenty percent and offers thirty percent discount, what will be the cost price in R S, sorry what will be the selling price if the cost price is two hundred seven hundred and fifty. कहा गया कि एक आदमी जो है यानी एक ट्रेडर व्यवसायी जो है वो 120% किसी वस्तु का मूल्य बढ़ा के लिखता है, यानी 100 अगर क्रय मूल्य है तो 220 लिखता है, 120% यानी 120 बढ़ा देता है यानी वो 220 लिखता है, और 30% का डिस्काउंट देता है, यानी 30% का डिस्काउंट देने का मतलब इसके सात बटे दस पे बेचता है, सात बटे दस पे बेचता है, यानी कि वो एक सौ चौवन पे बेचता है, यानी 100 जिस वस्तु का क्रय मूल्य है उसको एक सौ चौवन में बेचता है। तो आपसे कहा गया साढ़े सात सौ क्रय मूल्य वाली वस्तु को कितने में बेचेगा, तो 100 का साढ़े सात गुना साढ़े सात सौ है, तो ऐसे एक सौ चौवन का साढ़े सात गुना कर देंगे, यानी कि इसका पंद्रह बटे दो गुना कर देंगे, तो दो से काट देंगे इसको, ये सतहत्तर आ जाएगा, और पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच और दस एक सौ पंद्रह, यानी कि ग्यारह सौ पचपन रुपये में वो वस्तु बिकेगी। समझ आ गया। अगले प्रश्न पे आते हैं। देखिएगा कहा गया what is the value of tan pi by four plus A into tan three pi by four plus A. ध्यान से देखिएगा, अगर मैं बात करूं tan three pi by four को हम क्या लिख सकते हैं, आप कहेंगे tan pi by two plus pi by four plus A लिख सकते हैं। अरे pi by two plus pi by four कितना हो जाएगा, थ्री पाई बाई फोर और प्लस ए, हमने इसको लिख लिया, और बाकी आपका tan pi by four pi by four plus A ऐसे लिखा हुआ है, ठीक है, इसमें इंटू है। अब आप ध्यान से देखिएगा टेन नाइन्टी प्लस थीटा कितना होता है, तो आप कहेंगे टेन नाइन्टी प्लस थीटा होता है माइनस ऑफ कॉट थीटा। यहाँ पे थीटा की वैल्यू कितनी है, इसको थीटा अगर एज्यूम करें तभी तो tan pi pi by two plus theta यानी tan ninety plus theta minus cot theta यानी कि cot of pi by four plus A इधर आ गया, और इधर आपका है tan pi by four plus A, ये दोनों इंटू में है। अब होता है टेन और कॉट कट जाएगा, यानी आपका आंसर आ गया माइनस यहाँ पे है, यानी आपका आंसर हो गया माइनस वन। समझ आ गया। अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न देखिएगा, SSC CGL मेंस का प्रश्न है, और जिस दिन मेरा एग्जाम था उसी शिफ्ट का पेपर है सत्रह वाले मेंस में। तो बड़ा ही आसान सा प्रश्न था, बस इसको हाइपर बना दिया गया, बहुत हाइप क्रिएट की गई कि ऐसे ऐसे प्रश्न आ रहे हैं। प्रश्न को ध्यान से समझिएगा, फिर आपको पता चलेगा इस प्रश्न में वास्तव में कुछ नहीं है। और मैंने ये सीजीएल मेंस वाले 2011 से लेकर 18 तक वाली सीरीज में भी करवाया है आपको ये प्रश्न, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज में भी दिया है, मतलब कई बार ये क्वेश्चन करवा दिया हूँ, शायद आप में से कई लोगों को आंसर भी याद होगा इसका। ठीक है, तो आंसर याद करना है तो चौरासी याद कर लो, नहीं तो करना है तो बहुत ईजी है। कहा गया in the given figure four identical semi circles are drawn in the quadrant, यानी कि जो चार छोटे छोटे अर्ध सर्किल है, अर्धवृत्त हैं, वो आइडेंटिकल है, यानी कि सबकी रेडियस बराबर है। कहा गया x is equal to seven, यानी कि एक्स से अगर सात है, यानी कि एक सेमी सर्किल का व्यास अगर सात हो गया तो बाकी सबका भी व्यास सात सात हो जाएगा। कहा गया what is the area of the shaded region, यानी कि आपसे कहा गया सैड नहीं सैडेड, यानी कि रंगीन चित्र का मतलब रंगीन भाग का क्षेत्रफल बताना है। इजी सा क्वेश्चन है, ध्यान से अगर आप देखेंगे तो कर पाएंगे। देखिएगा आपको एक्स ए सेवन दिया गया, एक्स ए सेवन दिया गया, ऐसे सेवन बाई ये भी है सेवन, ये भी है सेवन, ये भी है, यानी हम कह सकते हैं सेमी सर्कल्स की एरिया। यहाँ पे अगर हम कहें, अगर मैं क्वार्टर सर्किल की बात करूँ तो उसकी रेडियस दी गई है, अगर ये सात है, ये सात है, ये सेंटर है तो ये पूरा चौदह हो जाएगा, यानी कि रेडियस इसकी दी गई है सेमी सर्किल क्वार्टर सर्किल की चौदह। और अगर मैं बात करूँ सेमी सर्कल्स की रेडियस are dash तो कितनी दी गई है, एक्स ए बराबर सात, एक्स ए डायमीटर है तो इसकी आधी यानी कि सात बटे दो दी गई, ठीक है। बस इतना सा समझना है। अब आपसे कहा गया, अब मैं मेन क्वेश्चन पे आता हूँ, आपसे कहा गया शेडेड रीजन निकालना है। अच्छा, शेडेड रीजन निकालने के लिए अगर मैं कहूँ सर ये जो क्वार्टर सर्किल है इसका एरिया निकालिए, यानी एक चौथाई सर्किल जो है इसका एरिया निकालिए, उसमें से इसका एरिया घटा दीजिए, इसका एरिया घटा दीजिए, इसका एरिया घटा दीजिए, इसका एरिया घटा दीजिए, तो आपका एरिया बचेगा ये। लेकिन आप एक चीज़ भूल रहे हैं मेरे भाई कि सर अगर मैंने इसका एरिया घटाया था तब ये पोर्शन घट गया था, फिर इसका एरिया घटाएंगे तब भी ये पोर्शन आएगा, यानी ये दो बार घट गया। यानी हम कह सकते हैं कि हमारा रिक्वायर्ड एरिया बराबर हो जाएगा क्वार्टर क्वार्टर सर्किल का एरिया, क्वार्टर सर्किल का area minus four semi circles का एरिया, क्वार्टर सर्किल का area minus four times of semi circles का एरिया। और आपको पता है ये एरिया दो बार चूंकि घट चुका है तो एक बार इसको जोड़ दीजिए, क्योंकि हमें घटाना एक ही बार था, यानी कि एक बार हम कह सकते हैं एक्स वाई का area, area of X Y, area of X Y, यानी कि एक जो आर्क है उसका एरिया, एक्स वाई आर्क का एरिया। अब आर्क का एरिया कैसे निकलेगा, बस इसी क्वेश्चन को लेके आप लोगों में खूब हाइप क्रिएट किया गया कि बड़ा टफ प्रश्न आया था। यहाँ से इस एक परपेंडिकुलर ड्रा कर लीजिए। तो अगर मैं बात करूँ ये सेंटर परपेंडिकुलर नहीं, मतलब एक्स और वाई को मिला लीजिए, तो अगर मैं एक्स और वाई को मिलाऊँ, थोड़ा सा यहाँ पे मिटाता हूँ, ये मिटा दे रहा हूँ, फिर आपको बताता हूँ, समझाता हूँ, अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। एक्स और वाई को मिला दीजिए। अब अगर आप एक्स और वाई को मिलाएँ, मैंने मिला दिया, और इस यहाँ पे सेंटर ओ हो तो ओ से एक्स को मिला दीजिए, ओ से वाई को। तो अगर मैं बात करूं कि इस वाले पोर्शन की एरिया, कौन से वाले पोर्शन की, यानी ऊपर वाले पोर्शन की एरिया कितनी होगी, तो आप कहेंगे ये आर्क की एरिया होती है, और आर्क की एरिया का फार्मूला होता है। सबसे पहले मैं आर्क ऑफ एक्स वाई की, मतलब आर्क एक्स वाई की एरिया निकालने जाऊंगा, तो आधे की एरिया, इतने को आर्क बोलते हैं, यानी आधा ऑफ एक्स वाई बराबर हो जाएगा, कितना होता है आधा, यानी कि इस ब्लू रीजन का, ब्लू रीजन को ही आर्क बोलेंगे, इसकी एरिया बराबर होती है, कितनी होती है मेरे भाई, half times of theta minus sine theta into radius का स्क्वायर, यानी कि हम कह सकते हैं इंटू are dash का स्क्वायर। रेडियस कौन सा, जो सेमी सर्किल, जो सेमी सर्किल में बना हुआ है। यानी आप कह सकते हैं कि इतने की एरिया हो गई ब्लू रीजन की, हाफ एक्स वाई इतना हो गया, तो फुल एक्स वाई कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे फुल एक्स वाई अगर आपको निकालना है, यानी आर्क एक्स वाई की एरिया कितनी हो जाएगी, तो आप कहेंगे हाफ हाफ कट जाएगा, यानी आपका आ जाएगा R dash square into theta minus sine theta.
आपको पता है थीटा बराबर नब्बे अंश है। यहाँ पे देखिए परपेंडिकुलर ड्रा हुआ है तो ये परपेंडिकुलर हो जाएगा तो थीटा नब्बे हो जाएगा। यहाँ पे वैल्यू रख दीजिए तो आर डैश का स्क्वायर यानी सात, देखिए इतना पूरा सात था तो इतना कितना आर डैश यहाँ पे देखिए सात बटे दो यानी उनचास बटे चार हो जाएगा इंटू थीटा नब्बे अंश है यानी ये हो जाएगा ग्यारह बटे सात माइनस साइन नाइन्टी यानी कि वन, साइन नाइन्टी की वैल्यू वन, यानी ये हो गया आपका उनचास बटे चार इंटू ग्यारह बटे सात माइनस एक यानी कि चार बटे सात, यानी कि चार चार कट गया, उनचास में सात से डिवाइड होगा यानी सात, यानी आपके आर्क एक्स वाई की एरिया कितनी आ गई सात, आर्क एक्स वाई की एरिया कितनी हो गई सात। अब आप क्वार्टर सर्किल की एरिया निकालिए, उसमें से चार सेमी सर्किल की एरिया घटा दीजिए और प्लस आर्क ए एक्स वाई की एरिया, मतलब आर्क एक्स वाई की एरिया तो पता ही चल गई, बस खत्म हो गया प्रश्न। तो आप थोड़ा सा मिटाता हूँ, आप स्क्रीनशॉट लेना है ले लीजिए, यहाँ मैं मिटाए दे रहा हूँ, ठीक है, यहीं पे कर ले रहे हैं। तो मैं समझाने के लिए इतना कर रहा हूँ, वरना तो ये आपको कहीं भी देखेंगे सोल्यूशन तो तीन शब्द में लिख देंगे और आपको शायद समझ में भी ना आए। तो क्वार्टर सर्किल की एरिया होती है one by four pi r square, pi into r की वैल्यू कहाँ कितनी है चौदह, चौदह का स्क्वायर हो जाएगा minus four times of semi circle, चार सेमी सर्किल मिलके दो सर्किल्स बन सकते हैं यानी two pi into r dash square यानी उनचास बटे चार और प्लस इसकी एरिया सात, यानी ये हो गया एक बटे चार, चार गुणे चौदह स्क्वायर, चौदह स्क्वायर में अगर चार से भाग करेंगे तो सात का स्क्वायर बनेगा, सात का स्क्वायर उनचास और गुणे पाई यानी उनचास गुणे बाईस बटे सात यानी ये हो जाएगा एक सौ चौवन माइनस ये हो गया दो गुणे बाईस बटे सात गुणे उनचास बटे चार धन सात, सात सता उनचास, दो दो कट गया यानी आपका हो गया, हम सही कर रहे हैं ना, उनचास बटे चार टू पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो ये हो गया दो गुणे बाईस बटे सात गुणे उनचास बटे चार, तो सात सत्ता उनचास हो गया, दो दूनी चार हो गया, दो से एक कटेगा ग्यारह आ जाएगा, यानी आपका हो गया एक सौ चौवन माइनस ग्यारह सत्ते सतहत्तर प्लस सात, तो एक सौ चौवन में से सतहत्तर घटेगा सतहत्तर और सात चौरासी, आपका आंसर कितना हो गया चौरासी। तो आपको याद रखना है एक फार्मूला कि आर्क की एरिया कितनी होती है, आंसर आ गया चौरासी। आर्क की एरिया यहाँ पे मैं लिखूँ अगर तो ये एक सर्किल हो, अगर अगर ऐसे देखिएगा एक सर्किल हो और इसके मैं इस पार्ट की एरिया पूछ रहा हूँ, किस पार्ट की, ये वाले रीजन की, यानी आर्क की एरिया पूछ रहा हूँ, तो आर्क की एरिया होती है कितना होता है हाफ टाइम्स ऑफ, या हम ऐसे कहें half times of r square into theta minus sine theta, theta minus sine theta, जहाँ पे ये थीटा होता है, half into r square into theta minus sine theta, ये आर्क की एरिया होती है। तो ये फार्मूला आप याद रखिएगा, बस और कुछ नहीं था प्रश्न में, ठीक है। अगले प्रश्न पे आते हैं। इसका एक और प्रश्न देखिए, कहा गया which of the following statement is या आर ट्रू. जीरो मतलब कौन से कथन सत्य हैं। जीरो पॉइंट सेवन का स्क्वायर प्लस, ये मेंस का क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। जीरो पॉइंट सेवन का स्क्वायर कितना होता है zero point four nine, zero point zero seven का स्क्वायर कितना होता है zero point zero zero four nine, ग्यारह दशमलव एक का स्क्वायर कितना होता है, आप कहेंगे ये हो जाएगा एक सौ तेईस दशमलव दो एक जीरो जीरो, क्योंकि आपको पता है एक जितनी बार रहेगा एक दो तीन, तीन बार है, फिर उल्टा लौट जाइए और दशमलव के बाद दो अंक चाहिए तो एक सौ तेईस दशमलव इतना हो गया। अब इसको जोड़िए तो आपका हो जाएगा, यहाँ पे दो जीरो बढ़ा दीजिए, यानी ये हो गया उनचास नौ एक दस सात एक सौ तेईस दशमलव, यानी आपका एक सौ तेईस दशमलव सात जीरो चार नौ आया। और कहा गया ये क्या एक सौ तेईस दशमलव आठ से बड़ा है, तो नहीं है, यानी पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। अब दूसरे स्टेटमेंट पे अगर हम आए तो आपको पता है एक दशमलव एक दो का स्क्वायर कितना होता है, तो आप कहेंगे एक दशमलव एक दो का स्क्वायर यानी सौ प्लस बारह का स्क्वायर, यानी आपका हो जाएगा एक दो पाँच चार चार और दशमलव के बाद कितने अंक होने चाहिए, चार, यानी एक दशमलव दो पाँच चार चार हो गया। दस दशमलव तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका हाँ, दस दशमलव तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा, दस छः सौ नौ, यानी कि आपका हो गया एक सौ छः दशमलव जीरो नौ और इसके बाद डुअल जीरो लगा दीजिए। और एक दशमलव जीरो पाँच का स्क्वायर कितना होता है, यानी आप कहेंगे एक दशमलव जीरो पाँच का स्क्वायर होता है एक दशमलव एक और सौ प्लस पाँच का स्क्वायर करिए तो ये हो जाएगा एक दशमलव एक, यानी कि सौ का स्क्वायर एक के बाद चार जीरो और पाँच का स्क्वायर पच्चीस और दो पंचे दस और सौ एक हज़ार, यानी ये हो जाएगा जीरो दो पाँच। अब इसको अगर आप जोड़ें तो आपको मिलेगा पाँच चार नौ चार दो छः पाँच नौ चौदह, चौदह हो गया, और दो एक तीन और दो एक तीन एक चार, यानी ये चार हो गया और ये हो गया एक सौ आठ दशमलव चार चार छः नौ। एक सौ आठ दशमलव चार चार छः नौ क्या एक सौ आठ दशमलव तीन से बड़ा है? आप कहेंगे बिल्कुल बड़ा है, यानी सेकंड स्टेटमेंट सही हो गया, पहला ऑलरेडी गलत हो चुका है, यानी ओनली टू क्या करता है, सेटिस्फाई करता है। यानी कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है, वन पॉइंट वन टू का स्क्वायर प्लस इसका अप्रोक्सीमेशन से भी कर सकते थे, लेकिन वहाँ पे गलत होने की संभावना क्योंकि बहुत क्लोज डेटा दिया गया है, तो आप कहेंगे एक सौ आठ दशमलव चार चार छः नौ। ठीक है, ऐसे देखिएगा, कहा गया if your watch is being sold at seven two two five which is marked at R S eight five double zero then what is the discount percent at which it is being sold. कहा गया कि पचासी सौ की घड़ी बहत्तर सौ पच्चीस में छूट के बाद बेची जाती है, तो कितने प्रतिशत का डिस्काउंट दिया गया। अगर मैं बात करूं बहत्तर सौ पच्चीस, पचासी सौ में बेची गई, आप ध्यान से देखिएगा, पचासी सौ की सॉरी पचासी सौ की घड़ी थी जिस पे मार्केट प्राइस पचासी सौ था, उसको बहत्तर सौ पच्चीस का बेच दिया गया, तो आप कहेंगे कितने की छूट दी गई, बारह सौ पचहत्तर की। बारह सौ पचहत्तर किस पे, पचासी सौ पे, यानी प्रतिशत में कितना हो जाएगा, बारह सौ पचहत्तर बटे पचासी सौ गुणे सौ, एक जीरो दो जीरो एक जीरो दो जीरो, पाँच सत्रह हो गया, पाँच से काटेंगे पाँच दूनी दस हो गया, पाँच पच्चे पच्चीस, पाँच पच्चे पच्चीस, सत्रह से काटेंगे सत्रह एक नम सत्रह, सत्रह पच्चे पचासी, यानी कितने परसेंट का, पंद्रह परसेंट। या आप ऐसे कर सकते थे कि पचासी सौ का कितना परसेंट है, इतना बहत्तर सौ पच्चीस, पचासी सौ का कितना परसेंट है, तो आप कहेंगे ये पचासी परसेंट है। क्यों? क्योंकि देखिए पचासी का स्क्वायर कितना होता है, अगर मैं पचासी के स्क्वायर की बात करूं तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस यहाँ लिख देंगे, आठ में आठ में एक बढ़ा के, यानी आठ में एक बढ़ाइए नौ, नौ का आठ में गुणा करिए बहत्तर, यानी बहत्तर सौ पच्चीस, यही दिया गया है, यानी पचासी का पचासी परसेंट। समझ आ गया, यानी पचासी का पचासी परसेंट बहत्तर सौ पच्चीस है, पचासी सौ का पचासी परसेंट, तो यानी पचासी परसेंट पे बेचा गया, यानी कि पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट दिया गया होगा। प्रश्न देखिएगा, कहा गया the distance between the tops of two buildings 38 metres and 58 metres high is 52 metres, what will be the distance between two buildings. कहा गया दो बिल्डिंग्स हैं जिनके टॉप्स के बीच की जो डिस्टेंस है वो दी गई है, एक अड़तीस मीटर ऊंची है, एक अट्ठावन मीटर ऊंची है। यहाँ से यानी ये हाइट एंड डिस्टेंस का बेसिकली क्वेश्चन बन रहा है, यानी ये आपकी अड़तीस है, ये पूरी अट्ठावन है, तो इतना अड़तीस अगर मान ले तो ये बीस हो जाएगा। मानना मानना क्या है, अगर अगर कुछ नहीं होगा इसको मानना ही पड़ेगा, क्योंकि आप इसको परपेंडिकुलर, इसको परपेंडिकुलर, इसको इसको ले रहे हो तो ये बराबर हो जाएगा, ठीक है। अब आपको मतलब ये आयत हो जाएगा बस, और कुछ नहीं, ठीक है। अब आपसे कहा गया कि इनके जो मतलब टॉप्स के बीच की डिस्टेंस है वो बावन मीटर है, ठीक है, बावन मीटर है। अब आप देखिए चार से काटिए तो ये पाँच हो जाएगा, चार से काटिए तो तेरह हो जाएगा। आपको पता है पाँच, बारह और तेरह क्या बनाते हैं, ट्रिपलेट बनाते हैं, यानी ये परपेंडिकुलर है, तो अगर ये पाँच है तो ये बारह हो जाएगा। आपको पता है पाँच बराबर बीस है, यानी एक बराबर चार, तो बारह बराबर कितना हो जाएगा, अड़तालीस, यानी इनके आधार के बीच की डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, फोर्टी एट मीटर। कितना हो जाएगा, फोर्टी एट मीटर। समझ आ गया। अगला प्रश्न देखिएगा, प्रश्न बड़ा अच्छा है, बहुत सुंदर सा है। कहा what is the sum of all natural numbers between hundred and four hundred which are divisible by thirteen. कहा सौ से लेकर चार सौ तक के बीच की ऐसी संख्याएं कौन, मतलब ऐसी संख्याओं का योग निकालना है जो तेरह से डिविजिबल है। तो आप सबसे पहले जाएंगे कि सर सौ से चार सौ के बीच पहली संख्या कौन है जो तेरह से कट रही है। आप कहेंगे तेरह अट्ठे यानी थर्टीन एट जा वन जीरो फोर, यानी one zero four first number होगी इनके बीच की जो तेरह से कटेगी। और तीन सौ नब्बे, तेरह से डिवाइड करिए चार सौ को, तो आपको पता है तीन सौ नब्बे के बाद दस शेषफल यानी तीस बार जाता है और टेन रिमाइंडर बच जाता है, यानी कोसेंट तीस आता है और रिमाइंडर कितना आ जाता है, दस आ आता है। या, यानी कि लास्ट नंबर या biggest number between this interval जो तेरह से डिविजिबल होगी वो होगी आपके तीन सौ नब्बे, ठीक है। अच्छा, अब आपको सम निकालना है। आपको पता है पहली संख्या इतनी है, लास्ट संख्या इतनी है, तो नंबर ऑफ टर्म्स एन बराबर होता है L minus A upon D plus one, समझ रहे हो? यानी कि हम कह सकते हैं कि यहाँ से हमारा हो जाएगा जो नंबर ऑफ टर्म्स होते हैं वो last term minus first term upon इनका कॉमन डिफरेंस और प्लस वन हो जाता है। ये कहाँ से आता है आपको पता है, एल इज इक्वल टू होता है A plus N minus one into D, यानी last term is equal to होता है first term plus N minus one है जहाँ पे एन पदों की संख्या इंटू डी इनका कॉमन डिफरेंस। आपको पता है सारी संख्या तेरह से क्रमागत डिवाइड हो रही है, यानी कि इनके बीच का डिफरेंस डी तेरह हो जाएगा। यानी आप कहेंगे एल माइनस यानी तीन सौ नब्बे माइनस एक सौ चार बटे तेरह धन एक, तेरह से तीन सौ नब्बे को काटेंगे तीस माइनस आठ धन एक, यानी तीस में से आठ घटेगा बाईस और एक तेईस, यानी ऐसी कितनी संख्या है तेईस। अब अगर सम निकालना है तो आप कहेंगे तेईस यानी N by two into A plus L होता है। अगर आपसे मैं पूछूं समांतर श्रेणी का योग कितना होता है तो आप कहेंगे N by two into A plus L, जहाँ पे एन पदों की संख्या, ए फर्स्ट टर्म और एल लास्ट टर्म होता है। तो यहाँ पे ए प्लस एल कितना हो जाएगा एक सौ चार प्लस तीन सौ नब्बे यानी कि चार सौ चौरानबे। अब आप ध्यान से देखिएगा, यानी ये हो गया तेईस गुणे चार सौ चौरानवे का आधा दो सौ सैंतालीस, गुणा कर लीजिए तो तेईस सत्ते, यहाँ पे काले कलर से कर रहा हूँ ताकि नज़र ना लगे, तेईस सत्ते एक सौ इकसठ होता है, ठीक है। और तेईस चौको बानवे, सोलह एक सौ आठ और तेईस दूना छियालीस और दस छप्पन, यानी आपका आंसर कितना हो गया पाँच छः आठ एक, पाँच छः आठ एक। समझ आ गया। अगले प्रश्न पे आते हैं। यह भी प्रश्न मेंस का चुराया गया है। कहा गया if one plus one by two plus one by three plus dot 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 one by twenty is equal to K then what is the value of. बहुत पुराना सा मेंस का क्वेश्चन है। देखिएगा <clears throat> आपसे कहा गया one plus one by two plus one by three plus dot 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 इतना is equal to के। यहाँ से आप कह सकते हैं one by two plus one by three plus dot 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 plus one by twenty, यानी कि ये one by four one by five सब आएगा, ये बराबर के माइनस वन हो गया, ठीक है। अब आपसे कहा गया one by four plus one by six plus इसकी वैल्यू निकालनी है, यानी आप कह सकते हैं अगर इसमें हम वन बाई टू कॉमन ले लें तो ये कितना बचेगा, वन बाई फोर में वन बाई टू से डिवाइड होगा तो ये वन बाई टू बचेगा, यानी सबके हार में दो से भाग हो जाएगा, यानी यहाँ पे वन बाई थ्री बचेगा, यहाँ पे वन बाई फोर बचेगा और ऐसे dot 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 one by twenty. लेकिन आपको इसकी वैल्यू तो पता है कितनी है, के माइनस वन, तो पुट कर दीजिए तो आपका ये हो जाएगा के माइनस वन और बाई टू आपका आंसर हो जाएगा, K minus one by two answer हो जाएगा। अब ऐसे क्वेश्चन प्री में ही पूछे जा सकते हैं, मेंस में तो इसकी कोई औकात रही नहीं। देखिएगा बहुत ही टेक्निकल क्वेश्चन है और थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है, बाकी सिंपल सा क्वेश्चन है। कहा गया A B and C invest in a business in the ratio of three to six is to five. कहा गया ए बी सी तीन अनुपात छः अनुपात पाँच के अनुपात में किसी बिजनेस में इन्वेस्ट करते हैं। कहा गया A and C are working partners, यानी ए और सी जो है वो वर्किंग पार्टनर है, यानी वो पैसा भी लगाते हैं और काम भी कर रहे हैं। Only B is a sleeping partner, Hence his share will be three by fourth of what it would have been if he were a working partner. He के साथ वर क्यों आया? क्योंकि इमेजिनेशन किया गया, इमेजिनेशन में प्रेजेंट वो सिंगुलर प्लूरल नहीं देखा जाता, सबके साथ वर का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, कहा गया कि ए बी सी जो है वो किसी बिजनेस में तीन अनुपात छः अनुपात पाँच के अनुपात में इन्वेस्ट करते हैं। ठीक है, प्रश्न समझिएगा ध्यान से, फिर उसके बाद आंसर करिएगा। तीन छः पाँच के अनुपात में ये इन्वेस्ट करते हैं। कहा गया ए और सी जो है वो वर्किंग पार्टनर्स हैं, यानी ये भी वर्किंग है और ये भी वर्किंग है, यानी हम स्टार बनाए दे रहे हैं, यानी ये दोनों वर्किंग पार्टनर्स हैं, ये भी और ये भी। और बी जो है वो आलसी है, कहता है भैया पूंजी कितनी भी ले लो लेकिन मैं काम नहीं कर पाऊंगा, जिसके कारण इसे तीन बटे चार ही हिस्सा मिलता है, यानी तीन बटे चार हिस्सा मिलता है किसका? कुल लाभ का नहीं, तीन बटे चार हिस्सा मिलता है किसका? अगर ये काम करता तो जो लाभ मिलता उसका तीन बटे चार हिस्सा मिलता है। इसका कहने का मतलब हम ये कह सकते हैं कि जितनी पूंजी लगाई है इसने, आपको पता है लाभ जो होता है वो जिस जिस अनुपात में पूंजी लगाओ उसी अनुपात में मिलता है, लेकिन आपको चूंकि दिया गया है कि तीन बटे चार ही हिस्सा वास्तव का मिलता है, तो आप कह सकते हैं कि इसकी पूरी रिजल्टेंट जो पूंजी है वो छः ना होके छः का तीन बटे चार हिस्सा होगी, यानी कि आप कहेंगे कि इसकी प्रभावी पूंजी जो है वो छः ना होके छः का तीन बटे चार गुना होगी, यानी कि ये केवल और केवल छः के तीन बटे चार पे क्या पाएगा, लाभ पाएगा। यानी आप कह सकते हैं कि इसका इन्वेस्टमेंट सबका चेंज हो जाएगा। ए ने तीन इन्वेस्ट किया था, बी का कितना हो जाएगा, चूंकि छः पे पूरे पे लाभ नहीं पाएगा, ए तो पूरे पे पाएगा क्योंकि वो एक्टिव पार्टनर है, सेम फॉर सी, लेकिन बी अपने पूंजी के तीन बटे चार हिस्से पे ही लाभ पाएगा, यानी दो दूनी चार, दो तिया छः, यानी अब इनका अनुपात हो जाएगा ए का तीन, बी का नौ बटे दो और सी का पाँच, यानी आप कह सकते हैं दो से गुणा कर लीजिए तो ए की पूंजी का अनुपात छः हो गया, इसका नौ हो गया, इसका दस हो गया। समझ रहे हैं? यानी ए की पूंजी अगर छः होती तो बी की नौ है और सी की दस है। अब ध्यान से देखिएगा, आपसे पूछा गया है कि सी का हिस्सा कितना होगा लाभ में। आपको पता है सी की पूंजी, अब इनकी रिजल्टेंट पूंजी आई जिस अनुपात में इनकी लाभ बटेंगे, तो सी का है दस आउट ऑफ दस नौ उन्नीस छः पच्चीस, यानी सी ने दस पूंजी लगाई है आउट ऑफ पच्चीस, ठीक है, तो उसको लाभ भी इसी अनुपात में मिलेगा। आपसे कहा गया they make a profit of fifty thousand, यानी पचास हज़ार का प्रॉफिट होता है, half of which is invested in this business, यानी कि जिसका आधा बिजनेस में चला जाता है, यानी बचा कितना पच्चीस हज़ार, तो यानी कि इसी पच्चीस हज़ार में बटेगा तो पच्चीस हज़ार का दस बटे पच्चीस हिस्सा किसको मिलेगा, सी को, यानी पच्चीस पच्चीस कट जाएगा, यानी आपका दस हज़ार आंसर आ जाएगा, यानी सी को मिलने वाला हिस्सा कितना हो जाएगा दस हज़ार। समझ आ गया? तो आपको बस ये समझना है कि जिस अनुपात में वो कार्य करता तो मिलता, अगर आपको ऐसा कुछ दिया गया कि इसका इतना हिस्सा ही मिल रहा है जितना वो वास्तव में काम करता तो मिलता, या एक्टिव पार्टनर होता तो मिलता, तो आप पूंजी पे ही ऑपरेट कर दिया करो, यानी छः पूंजी पे ना मिलके उसको छः के तीन बटे चार पे लाभ मिल रहा है, तभी तो तीन बटे चार हो रहा है वास्तव लाभ का। बस अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न देखिएगा, कहा कि tan A plus sec A is equal to this one, तो कॉस ए की वैल्यू निकालें। आपको मैंने बहुत बार बताया कि sir sec A plus tan A अगर आपको पता हो तो sec A minus tan A क्या हो जाता है, sec A minus tan A को हम लिख सकते हैं कितना, जो sec A plus tan A अगर पी हो तो sec A minus tan A one upon P होता है। इसी प्रकार sec A plus tan A x minus two upon x plus two है, तो sec A minus tan A पलट दीजिए इसको, यानी x plus two divided by x minus two हो जाएगा। अब आपको निकालना है कॉस ए। कॉस ए कब निकलेगा? जब सेक ए पता चल जाए। कोई भी वैल्यू निकाल के हम कॉस ए निकाल सकते हैं, लेकिन सेक ए अगर निकल जाएगा तो उसी को पलट देंगे। अच्छा, सेक ए दोनों इक्वेशन से निकालना है, इससे और इससे, तो आप क्या काम करेंगे, दोनों को जोड़ दीजिए, तो यहाँ से आपका आ जाएगा two sec A is equal to x minus two by x plus two plus of x plus two upon x minus two. अगर आप हर बराबर करेंगे तो आपको मिलेगा, ये बनेगा x minus two का square plus x plus two का स्क्वायर, और आपको पता है ए माइनस बी का square plus A plus B का स्क्वायर होता है two times of A square, two times of A square plus B square, यानी ए स्क्वायर बोले तो एक्स स्क्वायर और प्लस बी स्क्वायर, दो का स्क्वायर चार हो जाएगा, divided by x plus two into x minus two. X plus two into x minus two कितना हो जाएगा, A plus B into A minus B, यानी कि ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस फोर। अब आपको पता है दो से दो कट जाएगा, यानी यहाँ से हमारा सेक ए कितना आ गया, सेक ए आ गया हमारा, यहाँ पे सी सही से लिख दीजिए, sec A is equal to x square plus four upon x square minus four. तो कॉस ए कितना हो जाएगा, यहाँ से पलट देंगे इसी को, यानी x square minus four divided by x square plus four. देखिएगा कहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, सी ऑप्शन करेक्ट हो गया। लास्ट संडे को ये पाई चार्ट बनाना सीखा था मैंने, और टेबल वाला, मतलब वैसे पावर पॉइंट आता था मुझे क्योंकि सी पी टी में काम आता है आपके टीयर फोर में SSC CGL के, लेकिन ये वाला नहीं आता था क्योंकि ये कभी बनवाया नहीं गया और ना काम पड़ा मुझे, तो ये पहली बार सीखा और ना बीटेक किया था, तो सीखा और अब ठीक ठाक बना ले रहा हूँ। आप देखिएगा और बताइएगा कैसा बना है। कहा गया study the following pie chart and table and answer the question based on, यानी कि यहाँ पे पाई चार्ट भी दिया गया और टेबल भी दी गई है। कहा गया percentage of population of seven villages in 2015, यानी कि 2015 में जो विलेजेस का सात गांव के परसेंटेज पॉपुलेशन, यानी कुछ पॉपुलेशन रही होगी जिसमें सभी गांव में अलग अलग दी गई है। आप कैसे जान पाएंगे कौन सी ए की है कौन सी बी की है, तो ये ब्लू वाला ए की है, यानी सबके आगे ऐसे चले आइएगा क्लॉकवाइज, तो A B C D E F और जी हो जाएगा, ठीक है, A B C D E F G, ठीक है। ये आपको पॉपुलेशन परसेंटेज में दी गई, ए की ग्यारह, बी की सोलह, सी की ग्यारह, ऐसे एंड सो ऑन। और कहा गया हर विलेज की अलग अलग पॉपुलेशन में दिया गया बिलो पॉवर्टी लाइन कितने परसेंट लोग विराजते हैं, यानी कि अगर ए की बात करें तो बयालीस प्रतिशत लोग गरीबी रेखा से नीचे हैं, बी में इक्यावन परसेंट। हालांकि ये डेटा अगर गांव स्तर पे हम उतर के रियली देखें, मतलब मैथमेटिक्स से हट के बात करें, तो ये अभी बहुत पुअर है। गांव में दो चार को छोड़ के दो चार मिडिल क्लास फैमिली होती है, या थोड़ा सा हम कह सकते हैं अपर मिडिल क्लास होती है जो ज़मींदार वगैरह होते हैं, बाकी बहुत ज़्यादा गरीबी है। हालांकि सरकार काम कर रही है बट फिर भी अभी ग्राउंड लेवल पे वो डेवलपमेंट नहीं हो पाया जैसा कि हम रिपोर्ट्स वगैरह में पढ़ते हैं। अगर आप गांव से होंगे तो आपको आइडिया होगा।
यानी आपको A B C D E F G की पॉपुलेशन पता है परसेंटेज में, और आपको उसमें कितने लोग बिलो पॉवर्टी लाइन रह रहे हैं ये भी पता है। अब प्रश्न को देखिएगा फिर उत्तर करते हैं। कहा गया if the population of village B in 2015 is 32,000, यानी बी की जनसंख्या 2015 में अगर 32,000 हो तो कहा गया जी की बिलो पॉवर्टी लाइन जनसंख्या 2015 में कितनी होगी। अब देखिएगा बी कितने प्रतिशत है, आपको बी दिया गया 2015 में कितना है 32,000, देख रहे हैं, यानी बी 32,000 है। तो आप यहाँ पे देखिए बी कौन सा वाला है ये, यानी 16% कुल जनसंख्या का 32,000 दिया गया, यानी 16% अगर 32,000 है तो आप कह सकते हैं 1% बराबर 2,000 हो गया। अब 1% 2,000 हो गया तो आपसे किसके बारे में बात की जा रही है, आपको पता चल गया 1% बराबर 2,000, एक जीरो कम कर लीजिएगा, 1% बराबर 2,000। आपसे बात करी जा रही है विलेज जी की, आपको पता है कि 1% अगर 2000 है तो जी यानी कि ये ब्लू वाला यानी 15%, तो जी बराबर हो जाएगा 30,000, यानी जी की जनसंख्या हो गई 30,000। आपको पहले यहाँ पे आना है। अब जी की जनसंख्या अगर 30,000 हो गई तो आपसे कहा गया कि इसमें बिलो पावर्टी लाइन कितने प्रतिशत लोग रहते हैं, 52%। बावन प्रतिशत किसका, जी की जनसंख्या का, यानी कि 30,000 का 52%, यानी 15,600 लोग जी में 2015 में बिलो पावर्टी लाइन रह रहे थे, रह रहे थे। तो आपका आंसर हो गया 15,600। समझ आ गया। अगला प्रश्न देखिएगा कि अगर ratio of population of village D below poverty line to that of village A below poverty line in 2015, कहा गया डी की बिलो पावर्टी लाइन जनसंख्या जो है और ए की जो बिलो पावर्टी लाइन जनसंख्या उसका अनुपात कितना है। अब देखिए डी की और ए की बात हो रही है, अब थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, डी की और किसकी बात हो रही है, ए की। अब देखिएगा डी और ये यहाँ पे ले लीजिए, ये देखिए, हम्म अब देखिए डी की अगर मैं जनसंख्या की बात करूं तो 21% है, ठीक है, और अगर ए की जनसंख्या की बात करूं तो आपको पता है ए की कितनी जनसंख्या है यहाँ पे 11%। और कहा गया कि इनकी बिलो पावर्टी लाइन अगर हम डी की बात करें तो बिलो पावर्टी लाइन 46% लोग 21% के रहते हैं, और अगर ए के लिए बात करूं तो 11% का 42% लोग बिलो पावर्टी लाइन रहते हैं। तो अगर इनका अनुपात निकालना है तो आपको क्या करना है, 21% का 46% बटे 11% का 42%, इक्कीस इक्यानवे इक्कीस, इक्कीस दूना बयालीस, दो से कटेगा छियालीस, तेईस हो जाएगा, यानी डी और ए के बिलो पावर्टी लाइन जो पॉपुलेशन है उसका अनुपात कितना आ गया तेईस बटे ग्यारह। तो कितना हो गया आंसर, तेईस बटे ग्यारह। कहा गया find the population of village C if the population of village F below poverty line in 2015 is बारह हजार छः सौ, बारह हजार एक सौ साठ। कहा गया अगर एफ की 2015 में बिलो पावर्टी लाइन जनसंख्या जो है वो 12,600 है, बी की बिलो पावर्टी लाइन जनसंख्या कितनी है, बारह हजार, कितनी है, बारह हजार एक सौ साठ। अब आप ध्यान से देखिएगा, एफ की बिलो पावर्टी लाइन जनसंख्या कितनी है, 12,160। ध्यान से देखिएगा, एफ कहाँ पे है, यहाँ पे। एफ का 38% यानी एफ की जितनी भी जनसंख्या है उसका 38% बिलो पावर्टी लाइन है, और 38% दिया गया आपको 12,160, यानी अगर 38% 12,160 है तो उनतीस दूना उन्नीस दूना अड़तीस, उन्नीस से काटिएगा उन्नीस, उन्नीस छक्के एक सौ चौदह और सात छिहत्तर यानी दो परसेंट बराबर छः सौ चालीस यानी एक परसेंट बराबर तीन सौ बीस। यानी आपको पता है कि अड़तीस प्रतिशत जनसंख्या अगर बारह हज़ार एक सौ साठ है तो आप कह सकते हैं एक परसेंट बराबर सौ, यानी कि अगर मैं बात करूं एफ के लिए टोटल जनसंख्या की तो एफ के जनसंख्या का एक परसेंट तीन सौ बीस है तो एफ की टोटल जनसंख्या कितनी हो जाएगी, इसके बाद दो जीरो लगा दीजिए, यानी एफ की जनसंख्या हो गई बत्तीस हज़ार। अब आपसे सी की जनसंख्या पूछी गई है, सी की जनसंख्या पूछी गई, एफ का प्रतिशत है सोलह, सोलह बराबर दिया गया बत्तीस हज़ार, सोलह बराबर दिया गया बत्तीस हज़ार। तो आपसे पूछा कौन सा गया, आपसे पूछा गया सी की जनसंख्या। अगर सोलह बराबर बत्तीस हज़ार है तो सी यानी कि this one, अगर सोलह बराबर बत्तीस हज़ार तो एक बराबर दो हज़ार तो ग्यारह बराबर हो जाएगा बाईस हज़ार, यानी सी की जनसंख्या हो गई बाईस हज़ार। सी की जनसंख्या कितनी हो गई बाईस हज़ार। आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो गया, सी ऑप्शन। अगला प्रश्न अच्छे से पढ़िएगा। कहा गया if in 2016 the population of village G and E increases by 10% each and the percentage of population below poverty line remains unchanged for all the villages, then find the population of village E below poverty line in 2016 given that population of village G in 2015 was 30,000. कहा गया कि 2016 में जी और ई की जनसंख्या 15 की तुलना में 10% बढ़ जाती है, जी और ई की बात हो रही है। और कहा गया जो बीपीएल कार्ड धारकों की संख्या वो सेम रहती है, जैसे 2015 में जितने प्रतिशत थी उतनी अभी भी है। कहा गया कि तो ई का 2016 में बीपीएल कार्ड धारकों की संख्या निकालनी है अगर जी की जनसंख्या 15 में 30,000 थी। समझ आ गया? अब ध्यान से देखिएगा आपको दिया क्या क्या गया है, यहाँ पे थोड़ा सा ऐसे समझिएगा। आपको दिया गया मेरे भाई, यहाँ पे थोड़ा सा ऐसे मैं कर रहा हूँ, आपको दिया गया कि जो जी की जनसंख्या है, जी की जनसंख्या, जी कौन सा है, ब्लू वाला, जी की जनसंख्या 15% है कुल जनसंख्या का, और ये 15% आपको दिया गया है कि 30,000 के बराबर है। 2015 की बात हो रही है, यानी 15% अगर 30,000 है तो आप कह सकते हैं कि मतलब कुल जनसंख्या का 15% 30,000 है, यानी 1% बराबर हो जाएगा 2,000, यानी कुल जनसंख्या का 1% 2,000 के बराबर है। अब हमसे बात की गई है कि सर जी और ई की जनसंख्या 2016 में कितने परसेंट बढ़ जाती है, 10% बढ़ जाती है। लेकिन अभी हमें पता तो चले, हमें निकालना है ई में 2016, सॉरी ई में 2016 में बीपीएल से नीचे यानी बीपीएल में रहने वाले धारकों की संख्या, ई की 2016 में जो गरीबी रेखा से नीचे रह रहे हैं उनकी संख्या यानी बिलो पॉवर्टी लाइन वालों की संख्या निकालें। तो पहले तो ई की 2016 में जनसंख्या निकालिए, और आपको पता है ई की 2016 में जनसंख्या निकालने के लिए पहले 2015 वाली पता होनी चाहिए। आपको पता है ई में 10% लोग रहते हैं, यानी 1% अगर 2000 है तो ई की जनसंख्या यहाँ से हमारी हो जाएगी 20,000। ई की जनसंख्या किसमें, 2015 में 20,000 है। आपको पता है 16 में इसकी जनसंख्या कितनी बढ़ी, 10%, यानी 16 में ई की हमारी जनसंख्या हो गई, 16 में ई की जनसंख्या अगर मैं बात करूं तो 20,000 का 10% बढ़ा देंगे यानी 22,000 हो गई, यानी ई की 2016 में जनसंख्या कित, कितनी है, कितनी है? बाईस हज़ार। अब आपको पता है ई के अट्ठावन प्रतिशत लोग अभी भी बिलो पॉवर्टी लाइन रहते हैं, क्योंकि कहा गया 2016 में भी same below poverty line card धारकों की संख्या जितनी 2015 में थी, यानी बाईस हज़ार का अट्ठावन परसेंट अभी भी बिलो पॉवर्टी लाइन रह रहे हैं, यानी बिलो पॉवर्टी वाले की संख्या कितनी हो जाएगी? बाईस हज़ार गुणे अट्ठावन बटे सौ, यानी दो सौ बीस गुणे अट्ठावन हो जाएगा। तो अट्ठावन जीरो में जीरो, अट्ठावन दूना एक सौ सोलह, अट्ठावन दूना एक सौ सोलह और ग्यारह एक सौ सत्ताईस, यानी बारह हज़ार सात सौ साठ लोग जी में ऐसे हैं जो बिलो पॉवर्टी लाइन रह रहे हैं। तो आपका आंसर कितना हो गया? बारह हज़ार सात सौ साठ। कहा गया find the ratio of total population of village D to that of village C below poverty line in 2015। कहा गया डी की कुल पॉपुलेशन और सी की बिलो पॉवर्टी लाइन जो पॉपुलेशन है उसका अनुपात कितना है। अगर मैं डी की कुल पॉपुलेशन की बात करूं, आप देख पा रहे होंगे एलो वाला 21% है, यानी डी की कुल पॉपुलेशन 21% है। डी की कुल पॉपुलेशन 21% है कुल पॉपुलेशन का, ठीक है, यानी टोटल पॉपुलेशन का ई शहर की पॉपुलेशन 21% है। और सी की आपको निकालना है, ध्यान से देखिएगा, कहा गया कि डी की पॉपुलेशन यानी डी की टोटल पॉपुलेशन है 21% और सी की पॉपुलेशन जो कैसे रह रही है, बिलो पॉवर्टी लाइन रह रही है। तो आपको पता है सी कितना है, 11%। सी कितना है, 11%। आपको पता है सी कुल जनसंख्या का 11% है और इसमें उनचास प्रतिशत लोग कैसे रहते हैं, बिलो पॉवर्टी लाइन, यानी 11% का उनचास परसेंट अगर मैं बात करूं तो ग्यारह गुणे उनचास बटे सौ बचेगा, यानी कि ग्यारह परसेंट का उनचास बटे सौ, यानी कि इतना प्रतिशत आपके सी में बिलो पॉवर्टी लाइन की जनसंख्या हो गई और डी की जनसंख्या इतनी है, तो इसी का अनुपात निकालने को कहा गया था। तो आप कहेंगे सात या इक्कीस, सात सत्ते उनचास, ये ऊपर चला जाएगा, यानी तीन सौ बटे सतहत्तर आपका अनुपात आ जाएगा, तीन सौ बटे सतहत्तर अनुपात, क्योंकि इक्कीस परसेंट तो हमारे किसकी जनसंख्या हो गई, डी की जनसंख्या हो गई। और आपको पता है कि जो हमारे सी की जनसंख्या है वो कुल ग्यारह परसेंट है, और ग्यारह परसेंट का उनचास परसेंट आपसे कहा गया निकालना है, क्योंकि उनचास परसेंट बिलो पॉवर्टी लाइन रह रहे हैं, तो ग्यारह परसेंट का उनचास परसेंट हो जाएगा ग्यारह गुणे उनचास बटे सौ, और इक्कीस परसेंट से इसका अनुपात निकालना था, ठीक है। तो आपका आंसर आ गया तीन सौ बटे सतहत्तर, यानी कौन सा ऑप्शन सही हो गया, बी ऑप्शन सही हो गया। बहुत ईजी प्रश्न है, ध्यान से देखेंगे तो आराम से कर पाएंगे। कहा गया the average weight of L M and N is 93 K G. अगर एल एम एन का एवरेज वेट 93 के जी है तो हम कह सकते हैं इनका कुल वेट तीन गुणे तिरानवे यानी कि दो सौ उन्यासी के जी हो जाएगा। एक बार फिर से लिख दे रहा हूँ, टू सेवन नाइन के जी हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है कुल बराबर कुल वेट होता है, यानी total weight is equal to होता है average into number of candidates, ठीक है। आपसे कहा गया average weight of L and M, L और एम का अगर एवरेज वेट की बात करें तो वो दिया गया है आपको नवासी किलोग्राम। अगर एवरेज वेट नवासी है तो इनका कुल वजन कितना हो जाएगा, एक सौ अठहत्तर, नब्बे का दूना एक सौ अस्सी, नवासी उससे एक कम है तो उसका दूना दो इससे कम हो जाएगा।
और कहा गया एम और एन का जो औसत वेट है वो छियानवे दशमलव पाँच है, छियानवे दशमलव पाँच, छियानवे को दूना एक सौ बानवे और एक और जोड़ दीजिए यानी एक सौ तिरानवे। तो आपसे कहा गया एम का वेट निकालना। अगर आप इसको और इसको जोड़ दें तो आपका आ जाएगा L plus M plus N और एम एक बार और आएगा यानी प्लस एम बराबर आपका हो जाएगा, दोनों को जोड़ेंगे आठ तीन ग्यारह, सात नौ सोलह एक सत्रह यानी तीन सौ इकहत्तर, यानी L plus M plus N plus M बराबर तीन सौ इकहत्तर। L plus M plus N आपको पता है दो सौ उन्यासी, यानी ये इधर चला जाएगा। अगर दो सौ उन्यासी इसमें से घटाओगे आपको पता है इकहत्तर से उन्यासी कितना कम है आठ, और तीन से दो कितना कम है सौ, सौ में से आठ घट जाएगा यानी बानवे आपका आंसर हो जाएगा, बानवे आपका आंसर हो जाएगा। समझ आ गया। अगले प्रश्न पे आते हैं, यानी एम का वेट कितना हो गया बानवे किलोग्राम। कहा गया कि A B C together can do a job in nine days, यानी ए बी सी तीन लोग मिलके किसी कार्य को नौ दिन में करते हैं। कहा गया सी अकेले कार्य को छत्तीस दिन में कर सकते हैं, यानी सी अकेले छत्तीस दिन में कर सकता है। तो कहा गया ए और बी मिलके पचास परसेंट काम का हिस्सा कितने दिन में करेंगे। अच्छा, आप ए और बी को एक ही कैंडिडेट मानिए, आप मान लीजिए एक्स, तो एक्स और सी मिलके नौ दिन में, सी अकेले छत्तीस दिन में, तो एक्स कितने दिन में करेगा। एक्स पूरे काम को करेगा, दोनों कामों का गुणन मतलब दोनों डेज का गुणनफल यानी छत्तीस गुणे नौ बटे ज़्यादा में से कम घटा दीजिए, छत्तीस में से नौ घटेगा सत्ताईस, नौ से घटा सत्ताईस तीन हो गया, तीन से छत्तीस में भाग बारह, यानी x की वैल्यू क्या है ए प्लस बी, यानी ए प्लस बी पूरे काम को बारह दिन में करेंगे। तो कहा गया आधा ही काम करना है यानी छः दिन। तो आपको ये ध्यान रखना है, यही नहीं प्रतिशत जो दिया गया इसको ध्यान रखिएगा, नहीं एग्जाम में सिली मिस्टेक्स यहीं पे होती हैं, यानी ए और बी आधे कार्य को छः दिन में करेंगे, ठीक है, नहीं तो बारह आंसर आए और आप मार्क कर दीजिए। तो ये थे आपके 25 क्वेश्चंस। I hope आपको सारे के सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। अगर समझ में आ गए हैं तो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम जो भी ग्रुप है आपका उसमें शेयर कर दीजिएगा, और चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बहुत सारी वीडियोज आपको चैनल पर मिलती रहेंगी। Bye bye, take care, all the best for your all exams. Vande Mataram, जय हिंद।